Welcome all of you. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे।
हाजिर हूँ मैं थर्ड क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड या आसपास के चैप्टर नंबर 19 के पार्ट टू के साथ। बच्चों, हमने पार्ट वन में जाना था कि किस तरह से एक चिड़िया को चोट लग जाने पर नवजोत, अली, पीटर ने उसकी मदद की। हमने यह भी जाना था कि शंकर के आँगन में एक बिल्ली ने कितने बच्चों को जन्म दिया है? चार। कितने बच्चों को? चार को।
बिल्ली एक दिन अपने एक बच्चे के गायब होने पर रो रही थी। हमने यह भी जाना था।
चलो आज हम एनिमल्स के बारे में कुछ और जानते हैं। यह जानने के लिए आप थर्ड क्लास की ईवीएस की बुक का पेज नंबर 128 ओपन करें या फिर अपनी स्क्रीन पर भी इस पेज को देख सकते हो। Bholi is Meenu's cow. Bholi Meenu की गाय है। Meenu takes Bholi to the field to graze daily. Meenu रोज भोली को मैदान में चराने ले जाती है। One day a speeding scooter hit Bholi and hurt her leg. एक दिन तेजी से आते स्कूटर से भोली के पाँव में चोट लग गई। The wound was bleeding heavily. चोट से खून निकल रहा था। What will people in Meenu's family do? अब मीनू के घर के लोग क्या करेंगे? तो क्या करेंगे? वो भोली को मेडिसिन लगाएँगे या फिर किसी वेटनरी डॉक्टर के पास ले जाएँगे। ये वेटनरी डॉक्टर एनिमल्स के डॉक्टर होते हैं जो कि एनिमल्स को मेडिसिन देते हैं। Chandu Dhobi looks after his donkey very well. Chandu Dhobi अपने गधे का बहुत ध्यान रखता है। The donkey too does a lot of his work. गधा भी तो उसके बहुत सारे काम करता है। Look at the pictures and write what are the things that Chandu does for his donkey. चित्रों को देखकर लिखो कि चंदू अपने गधे के लिए क्या-क्या करता है।
तो आप इन पिक्चर्स को ध्यान से देखें।
फ़र्स्ट पिक्चर में क्या हो रहा है जरा बताएँ। कौन कौन है फ़र्स्ट पिक्चर में? चंदू और उसका गधा। चंदू क्या कर रहा है? अपने गधे को नहला रहा है। तो फ़र्स्ट पिक्चर में चंदू अपने गधे को नहला रहा है। Chandu gives a bath to his donkey. दूसरी पिक्चर में क्या हो रहा है? चंदू गधे को क्या दे रहा है? ध्यान से देखें, ग्रास। क्या दे रहा है? Grass. Chandu gives him grass to eat. Chandu उसे खाने के लिए घास दे रहा है। थर्ड पिक्चर को जरा ध्यान से देखें, चंदू क्या कर रहा है? अपने गधे को पानी पिला रहा है। Chandu gives him water to drink. और चौथी पिक्चर में चंदू क्या कर रहा है? उसे गधे को क्या कर रहा है? सजा रहा है। आपने देखा गधे के गले में क्या डाली हुई है? फ्लावर्स की एक माला भी डाली हुई है। तो चौथी पिक्चर में चंदू डेकोरेट कर रहा है अपने गधे को। Do you or any of your neighbours have a pet? Which one? क्या तुम्हारे घर या पड़ोस में किसी के यहाँ कोई पालतू जानवर है? कौन सा? तो आपको सोचकर ये बताना है कि आपके घर में या आपके अड़ोस पड़ोस में कोई पेट एनिमल्स हैं या नहीं। आपने ज़रूर अपने घर या अड़ोस पड़ोस में पेट एनिमल्स को देखा होगा, किसी कऊ, किसी गॉट, किसी बफलो को ज़रूर देखा होगा। आपको उसका नाम लिखना है। What name have you given to your pet? क्या तुम उसे किसी प्यार के नाम से पुकारते हो? किस नाम से? आपने अपने पेट एनिमल का कोई नाम भी रख रखा होगा तो आपको वो नाम यहाँ लिखना है। What do you do when your pet is hungry? तुम क्या करते हो जब तुम्हारे पालतू जानवर को भूख लगती है? क्या भूख लगने पर आप अपने पेट एनिमल को कुछ खिलाते हो या फिर नहीं? फीलिंग हॉट और कोल्ड, गर्मी या ठंड लगती है। बहुत सारे लोगों ने अपने पेट एनिमल्स को गर्मी से बचाने के लिए शेड डाल रखी होती है और कुछ लोग तो उनके लिए फैन भी लगाते हैं। टीज्ड बाय समवन, कोई परेशान करता है तो फिर आप क्या करते हैं?
ज़रूर उसे रोकते होंगे। हर्ट चोट लगती है। तो चोट लगने पर आप उसे मेडिसिन लगाते होंगे या फिर किसी वेटनरी डॉक्टर को बुलाते होंगे। वेटनरी डॉक्टर कौन होता है? एनिमल्स के डॉक्टर को वेटनरी डॉक्टर बोलते हैं। We keep some pet animals at home. हम कुछ जानवरों को पालते हैं। We look after them too. उनकी देखभाल भी करते हैं। In the table below are the names of some such animals. Complete the table. तालिका में कुछ जानवरों के नाम हैं जिन्हें पाला जाता है। तालिका को पूरा करो। फर्स्ट कॉलम है नेम ऑफ द एनिमल, जानवर का नाम, और second why do we keep them, इन्हें क्यों पालते हैं। तो सबसे पहले है डॉग यानी कुत्ता। तो हम डॉग को क्यों पालते हैं? It protects our house, ये हमारे घर की रखवाली करता है।
नेक्स्ट है दूध देती है, तो दूध कौन कौन देता है हमें? काउ या बफलो, गाय या भैंस।
इट पुल्स द कार्ट, गाड़ी खींचता है। तो गाड़ी कौन खींचता है? ऑक्स। नेक्स्ट है हेन यानी मुर्गी। तो ये क्या करती है? It gives us eggs, ये हमें अंडे देती है। फिश, तो फिश को क्यों पालते हैं? आपने देखा होगा कई घरों में फिश खा जाता है। We love it, प्यारा या प्यारी लगती है।
तो ये क्या हो सकता है? Parrot, cat.
नेक्स्ट है हनी बी यानी मधुमक्खी। तो ये क्या देती है हमें? It gives us honey, it gives us honey. आपको हनी कैसा लगता है? आप में से बहुत सारे लोगों ने हनी को खाया होगा। हनी हमारे लिए हनी भी बनाती है। तो बच्चों, हमने अभी तक इस पार्ट में जाना कि मीनू अपनी गाय भोली को हर रोज मैदान में चराने के लिए ले जाती है। एक दिन तेजी से आते स्कूटर ने भोली के पाँव पर क्या लगा दी? चोट लगा दी। तो फिर वहाँ से खून भी निकला। तो उसका इलाज किसने करवाया होगा? मीनू या उसके पेरेंट्स ने। इसी तरह से हमने चंदू के गधे के बारे में भी जाना। चंदू अपने गधे के लिए क्या-क्या करता है, ये सारी बातें हमने चित्र में जान ली हैं।
बच्चों, हमने ये सीखा है कि यदि एनिमल्स को भूख लगे तो उन्हें क्या देना चाहिए? खाने को फ़ूड देना चाहिए। अगर उन्हें गर्मी या ठंड लगे तो उनके लिए फ़ैन की व्यवस्था करनी चाहिए। अगर जानवरों को कोई परेशान करे तो उन्हें ऐसा करने से रोकना चाहिए। हम एनिमल्स को पालते हैं, उनकी देखभाल करते हैं, पर एनिमल भी हमारे लिए बहुत सारे काम करते हैं। जैसे कि डॉग हमारे घर की रखवाली करता है, गाय और भैंस हमें दूध देती हैं, मुर्गी अंडे देती है और मधुमक्खियाँ हमारे लिए क्या करती हैं? शहद बनाती हैं। बच्चों, एनिमल्स के बारे में और जानकारी अगले पार्ट में लेंगे। आपने ध्यान से सुना, आप सबका बहुत बहुत थैंक्स।